अब ये सिर्फ 2000 वाट ले रहा है पूरा। अब आप देखेंगे 10 सेकंड बाद ये बीच का जो एरिया है
Through the darkest of let you go, never let me down.
भी हमारे 100, 1500, 1600।
Give up now.
तो आज मैं sadar बाजार के एक मैन्युफैक्चर के पास हूँ जिनका काम है OTG electrical, tandoor, hot plate, G coil plate, heat converter, all kind of home appliances. कुल मिला के कह सकते हैं कि ये वो प्रोडक्ट हैं जो एक इलेक्ट्रिकल शॉप पे सेल होते हैं। अब यहाँ पे क्या खास होने वाला है, क्या रेट लगने वाला है, मिनिमम क्वांटिटी क्या होने वाला है, सभी कुछ जानेंगे हम इस वीडियो में। हमारे साथ है सोहन पाल जी जो कि शॉप के ऑनर है। हेलो सर, स्वागत है आपका चैनल पे।
नमस्कार सर।
एक बार व्यूवर्स को हाई कहें सर।
Hi sir. ऐसे मिक्सर में है, डोमेस्टिक मिक्सर है।
डोमेस्टिक में,
डोमेस्टिक मिक्सर में तकरीबन 7-8 तरह के मॉडल हैं और कमर्शियल मिक्सर है, उसमें भी लगभग 8-10 तरह के मॉडल हैं।
ओके, ठीक है, ओके,
हमारे पास लगभग 600 रुपये से लेकर के 9000 रुपये तक का मिक्सर है। और सर इलेक्ट्रिकल में जैसे अपना hot plate जी कोयल है, खाना बनाते हैं उसमें, और roti maker है, मल्टी मेकर है, इंडक्शन कुकर ये रखा है इंफ्रारेड वाला।
ठीक है, ओके,
ये इंडक्शन कुकर शुरू हो जाते हैं सर 500 रुपये से लेकर के 2000 रुपये तक के।
ओके,
सब आइटम अपनी बनती है, मैन्युफैक्चरिंग है, तो हर आइटम में लगभग 7-8 मॉडल हैं।
खुद की मैन्युफैक्चरिंग है, ओके,
ओवर इंडिया माल जाता है, एक्सपोर्ट भी जाता है हमारा, नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश, काफ़ी कंट्री में माल जाता है।
ठीक है,
लेकिन हमारा सारा काम wholesale का है। रिटेल में कोई कस्टमर आ जाए तो हम दे देते हैं एक पीस, कोई बात नहीं।
ओके,
लेकिन कोई कहे दिल्ली से मतलब आगरा किसी को माल चाहिए, एक पीस चाहिए, एक पीस कैसे भेजेंगे हम? मिनिमम क्वांटिटी एक कार्टून, एक कार्टून तकरीबन बनता है 10 से 15 हज़ार के बीच का।
ठीक है,
उसमें मिक्स आइटम पड़ सकती है, आप 2 मिक्सी वो, 2 आइटम वो, 2 आइटम वो, तो इस तरीके से एक कार्टून बनता है 10 से 15 हज़ार का, वो हम भेज सकते हैं ट्रांसपोर्ट के थ्रू।
ओके, ठीक है। अच्छा सर, ये जो हम देख पा रहे हैं इसमें गारंटी होते हैं सारे प्रोडक्ट में?
सर बिल्कुल, हमारी जितनी आइटम बनती है ना, सब में तकरीबन 1 साल, किसी में 1.5 साल, किसी में 2 साल, किसी में 5 साल गारंटी भी है। क्योंकि हमारी अपनी मैन्युफैक्चरिंग है तो हमें क्वालिटी पे इतना भरोसा है कि साल, 2 साल, 5 साल हमारा आइटम कहीं नहीं जाती।
ओके ओके। लास्ट क्वेश्चन करना चाहूँगा सर, अगर कोई यहाँ विजिट करना चाहता है तो कैसे पहुँच सकता है?
सर अगर जैसे किसी को ट्रेन से आना है दिल्ली, नई दिल्ली उतरेंगे आप, नई दिल्ली से पहाड़गंज साइड से आप आइए, मुश्किल से हार्डली 1 किलोमीटर है। कोई पुरानी दिल्ली उतरता है ट्रेन से दिल्ली तो उसका भी 1.5-2 किलोमीटर पड़ता है।
ठीक है,
बाकी मेन कुतुब रोड पर है, sadar बाजार में कुतुब रोड सबसे फेमस जगह है।
कुतुब रोड पे है।
सर ये होता है hot plate जी कोयल, ये 1250 वाट का होता है और ये होती है बॉडी पाउडर कोटेड, और ये कंपनी का एलिमेंट है थीटा का। यह इंडिया में नंबर 1 एलिमेंट है हीटिंग एलिमेंट के अंदर। इंडिया के अंदर इससे अच्छा एलिमेंट हीटिंग कोई नहीं है जो हम लगाते हैं। सर कॉपर का बेस्ट क्वालिटी का वायर है। इसमें क्या है कि अगर कोई बर्तन भी हीट होता है तो ये वायर जलता नहीं है, पिघलता नहीं है। ये सारा माल सर इस बॉक्स पैकिंग में आते हैं। ये 3D का डब्बा है, जल्दी ना ये जलेगा, ना ख़राब होगा, ना वेस्ट होगा, डब्बा अच्छी क्वालिटी का है। इनका सर एक कार्टून का होता है 24 पीस का पैकिंग, 24 पीस की पैकिंग, 1 मास्टर कार्टून। स्टार्टिंग होता है 675 रुपये। फिर क्वालिटी के हिसाब से है, क्वालिटी बढ़ता जाएगा तो रेट थोड़ा बढ़ता जाएगा। अब सर ये दूसरी क्वालिटी आती है 1250 वाट में ही, ये होती है क्रोम बॉडी, वो पाउडर कोटेड है, ये क्रोम बॉडी है।
इसमें आप देखिए सेम क्वालिटी है, सेम थीटा एलिमेंट है, कॉटन का वायर है, कॉपर का, कंपनी का स्विच है। इन सब में सर गारंटी मिलती है 18 महीने। इसकी जो फिनिशिंग है वो पाउडर कोटिंग से बेहतर होती है, तो ये थोड़ा महंगा होता है पाउडर कोटिंग से, 50 रुपये का डिफरेंस होता है इसके अंदर। सर ये तीसरा मॉडल ये आता है hot plate में, ये कहते हैं 2000 वाट बिग बॉडी। जैसे स्मॉल बॉडी है, ये बिग बॉडी है। इसमें सर वायर भी 16 एम्पियर का आता है, कॉपर का, कॉटन का, और सेम थीटा कंपनी का एलिमेंट है, ठीक है। तो इसकी लाइफ थोड़ी और ज़्यादा है, वाटेज ज़्यादा है इसके अंदर, इसलिए साइज भी इसका बड़ा है बॉडी का, इसकी सेल भी बहुत अच्छी होती है।
ये बेसिकली यूज़ कहाँ पे होते हैं सर?
सर ये बेसिकली घरों में, होटल में, रेस्टोरेंट में, हर जगह यूज़ होता है। जहाँ पे गैस की प्रॉब्लम है या जहाँ पर अपना बिजली का रेट कम है, उनको यूज़ कर सकते हैं आप। अच्छी बात क्या है hot plate जी कॉइल की इसकी कि इसमें सर करंट नहीं मारता। जैसे ये 1250 वाट का है, थीटा का एलिमेंट है, लोग सोचते हैं कि करंट मारता है, करंट लग जाएगा। मैं आपको डेमो दिखाता हूँ। मैंने अभी वायर लगाया है बोर्ड में, तार लगाया है आपको दिखाने के लिए। ये मैंने प्लग ऑन किया और ये सर 3 नंबर पे किया है हमने। 3 पे होता है फुल गर्म 1250 वाट में। अब इसमें क्या होता है देखिए आप, इसमें धुआं निकल रहा है हल्का, देखिए धुआं निकल रहा है। ये धुआं जो होता है ना, मॉइस्चर होता है एलिमेंट का, जो एलिमेंट के अंदर मॉइस्चर जो होता है ये निकलता है मुश्किल से मुश्किल 1 मिनट। अब देखिए गर्म हो रहा है ये, इसमें हाथ लगाया लेकिन ये करंट नहीं मार, गर्म है करंट नहीं मारता। ये बॉडी पे हाथ लगाया, एलिमेंट पे हाथ लगाया, सारे पर ये करंट नहीं मारता। अब मैं आपको नेक्स्ट आइटम दिखाता हूँ। ये आइटम होती है roti maker. इसे जैसे आपने लीड है ये बोर्ड में लगाइए, ये इंडिकेटर से लगाते ही वायर ऑन हो जाएगा और 2 मिनट तक ये इंडिकेटर ऑन रहता है, ठीक है। जब ये ऑफ हो जाए, समझो आपका पीस चपाती बनाने के लिए मशीन रेडी है, तो जैसे ये चपाती के लिए रेडी हो, इंडिकेटर ऑफ होते के साथ ही आपको खोलना, जो एक लोई होती है आटे की, वो लोई लेकर के आप रखना पीछे की तरफ बैक साइड में, रखते के साथ ही उसको आप ऐसे दबा के यूँ खोल देना, आपकी रोटी गोल हो जाएगी। उसके मुश्किल से हार्डली 15-20 सेकंड के बाद जैसे रोटी फूलनी शुरू हो जाए, एक बबूला यहाँ से उठे, एक यहाँ से उठे, एक यहाँ से उठे, उसके बाद रोटी को पलट दीजिए। फिर थोड़ी सी रोटी यहाँ से भी पकना शुरू हो जाएगी 2 बार पलटने के बाद। फिर इसको थर्ड टाइम पलटिए और पलट करके इसको ढक्कन छोड़ दीजिए ऐसे, तो रोटी फूल के राइट से या लेफ्ट से बाहर निकल जाएगा। आपको हैंडल लॉक नहीं कर रहा है। बहुत लोग क्या करते हैं कि रोटी लिया, रखा, दबा दिया और छोड़ दिया, रोटी के साथ जन्म कभी नहीं फूलेगी ऐसे। एक क्रोम पॉलिश है, ये लोहे के अंदर होता है। एक स्टील स्टील होती है, वो और बढ़िया क्वालिटी होती है। एक इसमें होता है मल्टी मेकर। मल्टी मेकर में क्या होता है, बाकी सेम होता है, उसमें चारों तरफ से प्लेट की 1 इंची डीप होती है गहराई। आपको जैसे कुछ बनाना है, आमलेट है, दाल गर्म करनी है, तो उसके अंदर आप बना सकते हैं। इसमें प्लेटें फ्लैट है, उसमें प्लेटें 1 इंची गहराई होती है। इसमें सर स्टार्टिंग प्राइस का शुरू हो जाता है सर 550 रुपये से, 550 से लेकर के ये तकरीबन 850 रुपये रेंज तक का है। सर ये OTG है, इसका साइज है 10 लीटर का। ये घरों में, किचन में या होटल में पिज़्ज़ा बनाना है, बिस्कुट बनाना है, नॉनवेज बनाना है, कुछ आइटम बेक करनी है आपको, तो ये आराम से हो सकता है। एक ट्रे होती है, इसमें एक जाली होती है और सर इसमें 4 मिलती है सीक रोड, इसकी वो रोड जो होती है, ये रोड से अपना टुकड़े के अंदर लगा सकते हैं। इसके ऊपर रख दीजिए अपना, ये अंदर ग्लास को बंद कर दीजिए। ये होता है टफन ग्लास, जल्दी टूटता नहीं है। ये इसमें एक नॉब दी है सर थर्मोस्टेट की, जो हीट कंट्रोल करती है। सर इसमें नॉब दी है टाइमर की, 1 घंटे का टाइमर है। आप जितनी देर में आपको पता है कि मेरी आइटम 10 मिनट में बन जाएगी, 20 मिनट में बन जाएगी, तो 20 मिनट का टाइमर दे करके आप छोड़ दीजिए। ये धीरे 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 20 मिनट बाद ही अपने आप बेल मार के बंद हो जाएगा।
बन सकता है इसमें आइडिया दीजिए।
सर इसमें pizza, cake, biscuit, non veg, kulcha, इसमें तकरीबन 100-150 आइटम बन जाती है।
ओके ठीक है।
हाँ जी, ये साइज़ दो होते हैं इसमें। ये साइज़ सर है मिनी, इसका साइज़ है 10 लीटर का, एक होता है 18 लीटर का। फैमिली के साथ दोनों साइज़ ठीक है, एक फैमिली के लिए साइज़ दोनों ठीक है।
ओके,
आज की डेट में स्टार्टिंग है सर 1300 रुपये से, 1300 रुपये से ये स्टार्टिंग है तकरीबन 2200 रुपये तक।
1300 रुपये से।
सर ये आइटम होती है इलेक्ट्रिक तंदूर, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये इसका ट्रे होता है। ट्रे में इसके सर स्पेयर एक हैंडल भी होता है, ये अंदर होता है हैंडल, और राड है और जाली है, जाली रॉड है, इसके ऊपर रख करके यूज़ करना। ये ऑफ है, ऑफ से इसको कीजिए बोथ पर, बोथ पे चलते हैं दोनों एलिमेंट, नीचे वाला एलिमेंट भी ऊपर का एलिमेंट भी। फिर ये आप आ जाइए बोथ पर, बॉटम पर, तो बॉटम पर चलेगा बॉटम का एलिमेंट, ऊपर का बंद हो जाएगा। फिर ये ऑप्शन है टॉप, टॉप का एलिमेंट चलाइए, बॉटम बंद हो जाएगा। यानी कि आपको एलिमेंट एक चलाना है, दोनों चलाने हैं, उस हिसाब से है। तो गर्म होने के बाद एलिमेंट गर्म होगा, लाल होगा, लेकिन करंट नहीं मारेगा आपको। सर मॉडल दो आते हैं बेसिकली, एक ये होता है प्लेन मॉडल विद स्विच में, एक आता है विद टाइमर का मॉडल। टाइमर में क्या है कि टाइम भर करके आप छोड़ सकते हो 10 मिनट 20 मिनट, लेकिन टाइमर की कोई खास जरूरत इसमें है नहीं, क्योंकि ये होता है 2200 वाट का। 2200 वाट का मतलब ये है कि ये 2-3 मिनट के अंदर आइटम बना देता है।
ओके
सबसे बेस्ट चीज़ है हर घर में यूज़ होने वाली आइटम mixer grinder. इसमें डिपेंड करता है कि आप ये कितने वाट का ले रहे हैं, मोटर कैपेसिटी क्या है। सर जैसा आप ये देख पा रहे हैं mixer grinder, इसकी सर मोटर कैपेसिटी है 1400 वाट।
ओके।
ये सर कमर्शियल यूज़ में ज़्यादा आता है। इसका जार है सर 2.5 लीटर का। देखिए इसके ब्लेड भी कितने शार्प है, कितने साइज कितना बड़ा है इसका, सॉकेट भी इसका फुल एल्युमिनियम का होता है और ब्लेड सारे स्टील के, बेस जो इसका स्टील है ये पूरा प्योर एसएस का होता है। इसमें क्या है, शादी ब्याह में खाना बनता है, कोई होटल में खाना बनता है या बड़ी फैमिली है तो फंक्शन करना है तो मसाले पीसने इसके अंदर बेस्ट है। इसका साइज बहुत बड़ा है, मोटर है 1400 वाट, ये कमर्शियल यूज़ का ज़्यादा बेस्ट है।
ओके
3000 में स्टार्टिंग होता है इसका, बाकी रेट जैसे बढ़ेंगे घटेंगे उसके ऊपर है।
ठीक है। घरेलू यूज़ में आपके पास कितने से शुरू हो जाते हैं?
सर 1000 रुपये से। हाँ जी, अच्छी क्वालिटी, अच्छी क्वालिटी।
1000 रुपये से शुरू हो जाता है। ध्यान रहे ये कमर्शियल यूज़ है, ये हैवी मोटर इसलिए महंगा है।
ये सर कमर्शियल यूज़ है। हाँ, ये इसमें तकरीबन से 7-8 मॉडल हैं।
और इसमें कितने मॉडल होंगे आपके पास?
इसमें एक मॉडल है 1600 वाट, एक मॉडल 1800 वाट, 2000 वाट, 2200 वाट, तकरीबन 9000 तक का मिक्सर है हमारे पास में।
ठीक है,
सर ये कमर्शियल है mixer grinder 3000 के अंदर, 3000 इसके अंदर 900 वाट की इसकी मोटर है, कॉपर की मोटर 900 वाट की है। इसमें क्या है, ये सर टोटल 100% कमर्शियल यूज़ है। जूस की दुकान में देखा होगा आपने, जूस के लिए या कोई शादी ब्याह पार्टी के लिए ये 3000 में mixer grinder है। एक सर ये मिनी जार है, इसमें चटनी वगैरह बनती है। ये देखिए बहुत अच्छी क्वालिटी का स्टील का जार है, स्टील का ब्लेड है और टोटल सॉकेट है एल्युमिनियम का इसके अंदर। सेम सर वही क्वालिटी है, जो साइज़ थोड़ा बड़ा हो जाता है मीडियम जार का, और स्टील का जार है, एल्युमिनियम का सब सॉकेट है, क्वालिटी बहुत हैवी है। फिर से सबसे बड़ा होता है ये कमर्शियल का ये बड़े वाला जार।
इस सर जार का साइज होता है सर 1.5 लीटर का। कमर्शियल यूज़ के लिए 3 जार सबसे बेस्ट मिक्सर है। अगर आप दूसरे ब्रांड में अगर आप लेते हैं उसका सर प्राइस है करीब 5200 से लेकर के 5500 रुपये के बीच में कमर्शियल में आप लेंगे किसी अच्छे ब्रांड का। लेकिन सर ये महारानी है, हमारा अपना ब्रांड है, बहुत अच्छी क्वालिटी है। इसका सर प्राइस शुरू होता है आज की डेट में 3600 रुपये से स्टार्ट होता है। कोई भी कंपनी कमर्शियल में गारंटी नहीं देती, क्योंकि कमर्शियल में ये होता है कि आदमी 10 मिनट चलाए या 10 घंटे चलाए, लेकिन हम इसमें एक साल गारंटी देते हैं, क्योंकि मोटर इतनी पावरफुल है कॉपर का कि एक साल नहीं, इसकी मोटर 10 साल भी कहीं नहीं जाती। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये जैसे ब्रांड है महारानी का, हमारा 2 किलोवाट का मिक्सर है एल्युमिनियम बॉडी का। इसका जो बिग जार है उसका सर साइज है 5.5 लीटर का, और जो स्मॉल जार है उसका साइज है 1.5 लीटर का। इससे बड़ा मिक्सर हैवी क्वालिटी में फ़िलहाल अभी कोई हिंदुस्तान में नहीं है। आपको मैं दिखाना चाहूँगा इसके बारे में। देखिए 2000 वाट का mixer grinder है, ये देखिए आप। ये सर एल्युमिनियम बॉडी के अंदर होता है पूरा। इसमें तकरीबन तकरीबन मोटर का बॉडी का तकरीबन वेट है 7 से 8 किलो। ये हमारा मिक्सर बड़ी बड़ी कैंटीन में और जो अपना फौजियों की कैंटीन जो होती है वहाँ पर, फिर सर बड़े बड़े होटल में जो खाना वाना होता है, जहाँ पे ज़्यादा गेट टुगेदर होता है, पब्लिक ज़्यादा आती है, खाना ज़्यादा बनता है, तो वहाँ पर सर ये मिक्सर यूज़ में आता है, बहुत बढ़िया। 5.5 लीटर में सर मैं कितना मसाला इसमें अंदर में आ जाए, कितनी ग्रेवी इसमें एक बार में ग्राइंडिंग हो जाएगी। जार की कैपेसिटी बहुत बढ़िया है। अगर सॉकेट देखिए एल्युमिनियम, जितना बड़ा जार है इतनी बड़ी लोकल सर मिक्सियाँ आती हैं। जितना जार ये आता है, ये जार है सर 3.5 लीटर का, जो छोटे वाला जार है ये 3.5 लीटर का है, बड़ा वाला जार 5.5 लीटर का है। और इनमें सर कम्प्लीमेंट्री स्पेयर मिलते हैं, 2 कपलर हैं इनके जो नीचे लगे होते हैं, ये वाले कपलर वाइट वाले, और 2 सर ये कमर्शियल ब्लेड है। इसमें सर ये तो आपको दिखाया मैंने कमर्शियल mixer grinder, लेकिन यह डोमेस्टिक भी हमारे पास होता है। डोमेस्टिक सर शुरू हो जाता है तकरीबन 1000 रुपये की रेंज से, 1000 से फिर 1000, 1200, 1500, 1600, 2000। कुछ लोग होते हैं कि इनको अपने नाम का बनवाना है, जैसे हमारा ब्रांड नेम लाइफस्टाइल है, महारानी है या बुलेट है, कोई कहता है हमें अपने नाम का बनवाना है, तो sir quantity minimum quantity sir 500 piece होगा तो उसके नाम का बना के भी हम दे देंगे। सेम क्वालिटी, केवल बॉक्स का अंतर होगा। सर एक आइटम ये होता है इंफ्रारेड इंडक्शन। इसमें सर क्वालिटी कहीं आती है इंडक्शन में। इसमें जैसे आपको मैं दिखाना चाहूँगा सर, ये इंफ्रा वाला एक इंडक्शन है, आपको मैं दिखाना चाहूँगा। इसमें क्वालिटी बहुत आती है। किसी में होता है शीशा आधा, किसी में होता है बटन वाला। ये सर है फिंगर टच, जैसे हमारा मोबाइल फ़ोन होता है ऐसे काम करता है, स्क्रीन टच, आराम से हाथ लगाना है काम करेगा, आपको बटन से जान नहीं लगानी है। और पूरा फुल ग्लास में ये स्टार्ट ऑन हो गया 2000 वाट से। अब ये सर 2000 वाट ले रहा है पूरा। अब आप देखेंगे 10 सेकंड बाद ये बीच का जो एरिया है ये पूरा लाल होना शुरू हो जाएगा। देखिए ये लाल होना शुरू हो गया। इसमें आप खाना बनाइए, कुछ भी काम करिए, कुछ भी काम करिए।
ये ग्लास, इसमें ग्लास है क्या ये?
हाँ सर, ये टफन ग्लास होता है, ये गर्म तो होता है बीच का, तो साइड में यहाँ गर्म नहीं होगा। ये देखिए इधर गर्म नहीं होगा। ये जो गोल राउंड दिया है, राउंड के अंदर ही केवल गर्म होगा। इसको आप कम कर सकते हैं, 1800 वाट हो जाएगा, 1500, 1200, 900 वाट। कम करना है कम कर लीजिए। इसकी वाटेज मिनिमम 300 वाट होती है। लॉक है, अगर इसको आप बटन दबा देंगे ना, तो ये बटन दबा दिया तो कोई बटन काम नहीं करेगा, फिर ये आपको लॉक हो गया सेम वाटेज पे।
कोई बटन काम नहीं करेगा फिर,
जितनी वाटेज पे आपने लॉक कराया उतने में लॉक हो जाएगा, कम ना ज़्यादा।
ठीक है।
जो सबसे स्टार्टिंग सर क्वालिटी है वो शुरू हो जाती है 590 रुपये से, 590 स्टार्टिंग है। और सर ये पीस तकरीबन है आपका 1600 रुपये की रेंज का। इसमें एक दूसरा मॉडल जो आता है उसमें हैंडल लगे होते हैं, हैंडल वाला वो तकरीबन होता है सर 1800 रुपये की रेंज का। और लगा लो 590 से लेकर के 2000 तक 10-12 मॉडल के इसमें वो है इंडक्शन।
दोस्तों उम्मीद करते हैं दी गई जानकारी से संतुष्ट होंगे। कोई भी सवाल है डिस्क्रिप्शन में आपको कॉन्टैक्ट एड्रेस मिल जाएगा। इसी के साथ हमारे साथ चिपके रहें। मुझसे कोई सवाल है तो आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक, टेलीग्राम पर जो है जुड़ सकते हैं, वहाँ पे पूछ सकते हैं। मैं वहाँ पे आपके सवालों का रिप्लाई जल्दी दूंगा। मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो में। खुद सुरक्षित रहें, परिवार का ध्यान रखें। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।